मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में Rajasthan GK के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखेगा। साथ ही रोजाना Rajasthan GK के ऐसे ही important question पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan GK के ऐसे ही important question की वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan के किस जिले में हस्तचलित चरखे की जगह सोलर चरखे का प्रयोग किया जा रहा है? बहुत important question है, जल्दी से आप लोग आंसर बताइएगा कि Rajasthan के किस जिले के अंदर हस्तचलित चरखे की जगह सोलर चरखे का प्रयोग किया जा रहा है। नागौर, पाली, करौली, दौसा। तो सही उत्तर रहेगा दौसा के अंदर, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करें, Rajasthan में 4000 megawatt ultra mega green solar power परियोजना की स्थापना से संबंधित आपको स्थान बताना है। Rajasthan के अंदर 4000 megawatt ultra mega green solar power परियोजना की स्थापना से संबंधित स्थान है जो कि सांभर है। सांभर के अंदर है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें, सहकारिता क्षेत्र में अक्षय ऊर्जा उत्पादन की पहल के तहत राज्य के किस जिले में 20 किलोवाट क्षमता का on grid rooftop solar system लगाया गया? वेरी वेरी important question है एग्जाम की दृष्टि से, जल्दी से आप लोग जो है आंसर कमेंट में बताइएगा कि सहकारिता क्षेत्र में अक्षय ऊर्जा उत्पादन की पहल के तहत Rajasthan राज्य के अंदर जो है किस जिले के अंदर 20 किलोवाट क्षमता का जो है on grid rooftop solar system लगाया गया? तो श्री गंगानगर के अंदर, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, जाखम बांध लघु जल विद्युत परियोजना Rajasthan के किस जिले में स्थित है? जाखम बांध लघु जल विद्युत परियोजना Rajasthan के कौन से जिले के अंदर? आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा और वीडियो के अंदर ईमानदारी से बताइएगा कि 25 में से आपके कितने सही हुए। इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर कॉमेंट में बताइएगा। तो जाखम बांध लघु जल विद्युत परियोजना जो प्रतापगढ़ के अंदर है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, सुकड़ी गुहिया नदी के किनारे पे कौन सा शहर है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सुकड़ी गुहिया नदी के किनारे पे कौन सा सिटी है जो कि पाली का एक सोजत सिटी है? ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, Rajasthan का वह वन्य जीव अभ्यारण्य जहाँ राज्य का प्रथम जैविक उद्यान विकसित किया जा रहा है। Rajasthan का वह वन्य जीव अभ्यारण्य जहाँ राज्य का प्रथम जैविक उद्यान विकसित किया जा रहा है, तो नाहरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, इंदिरा गांधी नहर परियोजना की सात लिफ्ट नहर, इनमें से सबसे लंबी लिफ्ट नहर कौन सी है? एग्जाम में कई बार यह प्रश्न पूछा जा चुका है और आगे भी आ सकता है कि इंदिरा गांधी नहर परियोजना की सात लिफ्ट नहर है और इनमें से सबसे लंबी लिफ्ट नहर कौन सी है? तो कंवर सेन लिफ्ट नहर, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, कन्नाट बांध किस झील से संबंधित है कि इस झील के किनारे मोती नगरी है जिसपे राणा प्रताप का जो है स्मारक बना हुआ है। यहाँ पे आपसे जो है प्रश्न घुमा के पूछा जा रहा है कि कर्नाट बांध जो है कौन सी झील से संबंधित है, किस झील से जुड़ा हुआ है कि इस झील के किनारे पे एक मोती नगरी है जहाँ पे राणा प्रताप सागर का सॉरी राणा प्रताप का स्मारक है जो कि फतेह सागर झील है और ये कहाँ पे उदयपुर के अंदर है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, Rajasthan में मानसूनी हवाओं के प्रत्यावर्तन का समय होता है। Rajasthan के अंदर मानसूनी हवाओं के प्रत्यावर्तन का जो समय होता है वो होता है अक्टूबर नवंबर में। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, Rajasthan राज्य हथकरघा विकास निगम लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ पे है तथा इसकी स्थापना कब हुई थी? Rajasthan राज्य हथकरघा विकास निगम लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ पे और इसकी स्थापना जो है कब की गई? आप लोग आंसर जल्दी से बताइए। और वीडियो के अंत में आप सभी से एक मोस्ट important question पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। तो Rajasthan राज्य हथकरघा विकास निगम लिमिटेड का मुख्यालय जयपुर के अंदर है और इसकी जो स्थापना है वो की गई उन्नीस सौ चौरासी के अंदर। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, Rajasthan का सबसे गर्म जिला कौन सा है? Rajasthan का सबसे गर्म जिला तो चूरू है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, Rajasthan का कौन सा समुदाय प्राचीन काल से वनों की रक्षा धार्मिक महत्व से करता है? Rajasthan का कौन सा ऐसा जिला है जो प्राचीन समय से ही वनों की रक्षा के धार्मिक महत्व को धार्मिक महत्व दो दे रहे हैं? तो विश्नोई संप्रदाय है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, किस अभ्यारण्य में टाइगर डेन पर्यटन बंगला स्थित है? Rajasthan के किस अभ्यारण्य के अंदर टाइगर डेन पर्यटक बंगला है जो कि सरिस्का अभ्यारण्य के अंदर है? ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, किस जिले में स्कूल ऑफ डेजर्ट साइंस स्थापित किया गया है? Rajasthan के किस जिले के अंदर स्कूल ऑफ डेजर्ट साइंस स्थापित किया गया है? आप लोग आंसर जल्दी से कमेंट में बताइएगा। तो स्कूल ऑफ डेजर्ट साइंस जो कि जोधपुर के अंदर है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, नलियासर से आहत मुद्राएं, इंडो ग्रीक सिक्के और गुप्तकालीन चांदी के सिक्के के साथ साथ 105 तांबे की मुद्राएं भी मिली है और ये कहाँ स्थित है? एग्जाम में प्रश्न बन चुका है कि कहाँ पे 105 तांबे की मुद्राएं मिली है और गुप्तकालीन चांदी के सिक्के भी है और इंडो ग्रीक सिक्के भी है। तो ये है सांभर जयपुर के अंदर। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, Rajasthan में मथेरणा कला का प्रधान केंद्र है। Rajasthan के अंदर मथेरणा कला का जो प्रधान केंद्र है वो किस जिले के अंदर है? जो कि बीकानेर है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, Rajasthan का कौन सा उद्यान पानी के पक्षियों के लिए प्रसिद्ध है? Rajasthan का कौन सा उद्यान है जो कि पानी के पक्षियों के लिए विश्व भर में फेमस है? जो कि केवलादेव अभ्यारण्य, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एटीन की बात करें, Rajasthan के किस अभ्यारण्य में काले हिरण मुख्य रूप से पाए जाते हैं? Rajasthan के कौन से अभ्यारण्य के अंदर काले हिरण जो कि मुख्य रूप से पाए जाते हैं? तो ताल छापर अभ्यारण्य में, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, प्राचीन काल में वन्य जीवों की शरणस्थली को कहा जाता है। प्राचीन समय से ही वन्य जीवों की जो शरणस्थली थी उसको क्या कहा जाता है, किस नाम से जाना जाता है? उसे ओरड कहा जाता है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, जवाहर सागर अभ्यारण्य में किस जीव की संख्या बढ़ाने पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है? जवाहर सागर अभ्यारण्य के अंदर कौन से जीव की संख्या बढ़ाने पे उस पर खास तौर पे ध्यान दिया जा रहा है? तो घड़ियालों की संख्या बढ़ाना, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, Rajasthan का कौन सा शहर कोठारी नदी के किनारे पे बसा हुआ है? Rajasthan का कौन सा जो शहर है वो कोठारी नदी के किनारे पे है? तो भीलवाड़ा सिटी, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, झालावाड़ व गागरोन किस नदी के किनारे पे बसे हुए? झालावाड़ व गागरोन जो है वो कौन सी नदी के किनारे पे बसे हुए हैं? तो ये काली सिंध नदी के किनारे पे, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, बेणेश्वर व गलियाकोट किस नदी के किनारे पे बसे हुए? बेणेश्वर व गलियाकोट जो है कौन सी नदी के किनारे पे? बनास, गंभीरी, माही और चंबल। तो सही उत्तर रहेगा माही नदी के किनारे पे, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, अजमेर के नाग पहाड़ से कौन सी जो है नदी निकलती है? अजमेर के नाग पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है? तो लूनी नदी, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, उदयपुर में गोगुंदा की पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है? उदयपुर में गोगुंदा की जो पहाड़ी है वहाँ से कौन सी नदी निकलती है? इस तरह के एग्जाम में प्रश्न बनते हैं और अक्सर बच्चे ये पढ़ के नहीं जाते। तो नदियों से जुड़े हुए अगर आपका टॉपिक एग्जाम के अंदर है तो ये समझ लीजिए कि आपके इस टाइप के प्रश्न बनते हैं तो जो है जिनकी अच्छे से तैयारी की होती है उन्हीं के सही होते हैं। तो गोगुंदा की पहाड़ी से जो नदी निकलती है वो बेट्स नदी है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है।
चलिए दोस्तों बात करते हैं आज का मोस्ट important question आप सभी के सामने है, इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है, ठीक है। अगर आपको उत्तर नहीं पता तो अभी आप लोग कोशिश ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Rajasthan का कौन सा अभ्यारण्य क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है? Rajasthan का कौन सा अभ्यारण्य जो कि क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है? सही उत्तर आप लोग कमेंट में बताइएगा और ये भी बताइएगा कि 25 में से आपके कितने सही हुए, ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेकर कोई डाउट और राय या सुझाव देना आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता लाइक कर देना और डेली Rajasthan GK के ऐसे important question पाना चाहते हैं चैनल को आज ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना। आपको डेली ऐसे important question के।